Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. आज के इस वीडियो में गाइस हम लोग कुछ इफेक्टिव कॉल टू एक्शंस के एग्जांपल्स देखने वाले हैं। So guys call to actions हमें हर जगह पे यूज करना पड़ता है। अगर हमें ज़्यादा से ज़्यादा ईमेल सब्सक्राइबर्स चाहिए, यानी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा ईमेल सब्सक्राइबर्स अट्रैक्ट करना चाहते हैं, हमें ज़्यादा से ज़्यादा लैंडिंग पेज व्यूज चाहिए, हम कोई एड रन कर रहे हैं वहां पर भी हमें Call to Action की ज़रूरत पड़ती है, हम कन्वर्जन चाहते हैं तो वहां भी हमें कॉल टू एक्शंस की ज़रूरत पड़ती है। तो Call to Action एक ऐसा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, अगर हम कोई Website रन कर रहे हैं या कोई हम ऑनलाइन बिजनेस रन कर रहे हैं या हमारा कोई एड रन हो रहा है, कुछ भी है, ठीक है, डिजिटल प्रेजेंस में हम कुछ भी कर रहे हैं, अगर हमें किसी से कोई एक्शन कराना है, और जब कभी भी हम डिजिटल प्रेजेंस की बात करते हैं, ऑनलाइन मार्केटिंग की बात करते हैं, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम कुछ डिजायर ना रखते हो, यानी कि हम कोई एक्शन ना करवाना चाहते हो, बट कोई जो यूजर आपकी Website के ऊपर आ रहा है, जरूरी है क्या वो कोई एक्शन करेगा? नहीं, हमें उसको ट्रिगर करना पड़ता है और ट्रिगर करता है Call to Action, राइट। वो Call to Action के जो एलिमेंट्स हैं वो ट्रिगर करते हैं। आपकी Website के ऊपर एक फ्री पीडीएफ अवेलेबल है, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि आपका Call to Action कितना अच्छा है कि वो फ्री पीडीएफ डाउनलोड करेगा या नहीं करेगा। मतलब आपकी Website के ऊपर जो एलिमेंट्स हैं, जो एक्टिविटीज, जो आप चीजें करवाना चाहते हैं अपनी Website के ऊपर, कोई भी जो विजिटर आपकी Website के ऊपर आ रहा है वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आपकी Website पे आपने Call to Action कितना इफेक्टिव और कितना रिलेटेबल Call to Action आपने यूज किया है, राइट। तो यहां पर मैंने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं कि चाहे आपको ईमेल सब्सक्राइबर इंक्रीज करने हो, लैंडिंग पेजेस व्यू इंक्रीज करने हो या कन्वर्जन चाहिए होगा, हर जगह आपको कहीं ना कहीं Call to Action किसी ना किसी फॉर्म में यूज करना पड़ेगा। तो Call to Action करता क्या है? Basically it tells people what action to take and how you can take it, right. So guys call to action जो है वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है। बड़े सारे लोगों को लगता है कि Call to Action का केवल बटन होता है, ठीक है, और स्पेशली बिगिनर्स को ये समझने में प्रॉब्लम होती है कि Call to Action का केवल बटन होता है, ठीक है। हमारी Website के ऊपर buy now, subscribe now, enroll now, ऐसे अगर बटन्स लगे बस वही Call to Action होता है, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। कॉल टू एक्शंस हमारे बटन भी हो सकते हैं, अ बटन ऑन अ Website और advertisement can be a call to action, ठीक है। Hyperlink text in an email, वो भी एक Call to Action हो सकता है। मतलब हर वो एलिमेंट जो लोगों को बता रहा है कि आपको क्या एक्शन लेना है और किस तरीके से लेना है, वो Call to Action है। तो इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा बढ़ जाती है कि हम इफेक्टिव Call to Action किस तरीके से बना सकते हैं। Short link within a piece of content on a website, एक Website है उसके बीच में भी जो हम एलिमेंट्स यूज कर रहे हैं, टेक्स्ट यूज कर रहे हैं, जो लैंग्वेज हम यूज कर रहे हैं, उसके बीच में जो अगर हम कोई लिंक लगा रहे हैं, मे बी एक एफिलिएट लिंक ही हमने लगा दिया, ठीक है, वो हम ब्लॉग इसलिए लिख रहे हैं ताकि हम कुछ प्रोडक्ट्स के एफिलिएट कर सकें। तो जब हम प्रोडक्ट के बारे में लिखेंगे तो लोग उसके ऊपर क्लिक करें, ठीक है, हमारे एफिलिएट लिंक के ऊपर क्लिक करें, तो हमें कुछ ना कुछ एलिमेंट्स उस लिंक के अराउंड बनाने पड़ेंगे, तभी वो जो लिंक है लोग उसके ऊपर क्लिक करें। तो जो सोशल मीडिया, आपका जो सोशल मीडिया का प्रेजेंस है, चाहे वो कंपनी की बात करें या आप इंडिविजुअल की बात करें, आपका जो भी सोशल मीडिया का प्रेजेंस है, वहां पर जो आप लिंक यूज करते हो बायो में, या यहां पर जो आप प्राइमरी अपना लिंक यूज करते हो, वो भी हमारे लिए Call to Action हो सकता है। वो आपकी Website का एड्रेस हो सकता है, वो आपके स्टोर का एड्रेस हो सकता है, वो आपका व्हाट्सएप नंबर हो सकता है। तो ये जो Website का एड्रेस आपके सोशल मीडिया प्रोफाइल की बायो में है, ये एक तरीके से Call to Action है जो बेसिकली क्या करेगा, आपके लैंडिंग पेजेस व्यू को बढ़ाएगा। जो आपका स्टोर है, यहां पर मैं ई कॉमर्स की बात कर रहा हूं, तो ई कॉमर्स का लिंक जो आपकी बायो में लगा हुआ है वो आपके ई कॉमर्स स्टोर के ऊपर जो है ट्रैफिक को इंक्रीज करेगा, लैंडिंग पेजेस व्यू को इंक्रीज करेगा। अगर आपने व्हाट्सएप को यूज कर रखा है तो आपको ज्यादा डीएम्स आएंगे, लोग आपसे डायरेक्टली आपके फोन के ऊपर या व्हाट्सएप के ऊपर थ्रू मैसेजिंग कनेक्ट हो सकते हैं। तो हमारा जो Call to Action है ये अलग-अलग तरीकों से हो सकता है, अलग-अलग जगहों पर हो सकता है, बट किस टाइप से हम पावरफुल वर्ड्स को यूज करके हम लोग एक Call to Action बना सकते हैं। सो गाइज यहां पर आप देख सकते हो यूज स्ट्रॉन्ग एक्शनेबल वर्ड्स। जैसे यहां पर लिखा हुआ मैंने कि Call to Action का जो आपका क्लिक थ्रू रेट है, यानी लोग उसके ऊपर क्लिक करें, इसके लिए हमें पावरफुल वर्ड्स को यूज करना पड़ता है। जैसे यहां पर मैंने लिखा हुआ है सेंड मी टिप्स, ठीक है, वहीं पर एक सेंस ऑफ अर्जेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से Call to Action है get instant access to tips. यहां पर देखो बड़ा ही कॉन्साइज और बहुत ही नॉर्मल सा neutral kind of call to action है, जो सिंपल सा है Subscribe. आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहां पर देखो कुछ और हमारे पास जो पावरफुल वर्ड्स हैं जो आप अपने कॉल टू एक्शंस में यूज कर सकते हो। Are you ready to subscribe, ठीक है। अब देखो पावरफुल सेंटेंस है ये, uh, in the form of call to action, subscribe now, yes I want the deal, grab free e book, start your journey toward successful career, activate your free trial, act before it's too late. यहां पर भी आप देखो अर्जेंसी की हम लोग बात कर रहे हैं ना, डोंट मिस आउट, यहां पर भी हम लोग क्या बात कर रहे हैं, अर्जेंसी की, ठीक है। तो आप समझ सकते हो कि किस टाइप से जो पावरफुल वर्ड्स हैं, और भी बहुत तरीके के पावरफुल वर्ड्स होते हैं जिनको आप अपने Call to Action में यूज कर सकते हैं ताकि लोगों को आप अर्जेंसी सेंस करा सकें, ताकि लोगों को आप किसी ना किसी एक्शन की तरफ ड्राइव कर सकें, मोटिवेट कर सकें कि कोई ना कोई वो एक्शन ले। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन गुड बाय।